हेई एवरीवन वेल्कम बेक टो माँ चैनल सॉलिशन विद इंजीनियर सारा आज का जो हमारा लेच्चेर है वो बेस्ट वरता है सौफ्वेयर मॉडल्स पर सौफ्वेयर मॉडल्स डिफरेंट टाइप्स के होते हैं यानि के एक मॉडल दूसरे मॉडल से चेंजिस होता है जो दिसद्वांटेज पहले मॉडल में होगी उन डिसद्वांटेज इसको ओवरकम कर रहो होगा कोई और मॉडल्स या फिर एन्हांस होगा होगे एडवांस्मेंट हुई भी होगी मॉडल्स में सो चलिए हमारा जो सबसे पहले मॉडल है वो है क्लासिक वाटरफॉल मॉडल हम इसको गो थू करते हैं कि वाट एक्चुली वाटरफॉल मॉडल इस दा बेसिक सोफ्वेर डवलप्मेंट लाइफ साइकल मॉडल अर्लियर दिस मॉडल वस वेरी पॉपिलर बत नाओदेज इ लेकिन यह मॉडल इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यह एक बेसिक मॉडल है सबसे ज्यादा जो कि हम किसी भी सॉफ्वेर को डेवलप करने के लिए यूज करते हैं अगर मैं एजी वर्डिंग्स में आपको समझाओं कि वाटरफॉल मॉडल क्या होता है तो वाटरफॉ मॉडल मॉडल इंप स्वाइब करें एजी वाटरफॉल मॉडल मॉडल प्रोटोटाइप मॉडल जिस भी मॉडल की नीड होगी उस मॉडल को कॉपलेमेंट करते हुए हम सॉफ्वेर को डेवल अब करेंगे वाटरफॉल मॉडल वेरी सिमिलर तो SDLC यानिके इसे उन दर थाक सो चलिए हम देखते हैं सबसे पहला फेज है फीजिबिलीटी स्टेडी देन रिक्वार्मेंट्स डिजाइन कोडिंग इंटिगरेशन मेंटेनन्स अच्छा वाटरफॉल मॉडल यानि कि जो वाटरफॉल है वो इंडिकेट कर रहा है कि जब हम क्या करते हैं जब पानी गिर र पानी के दो सुच मुल्टी करते हैं जैसे हम ने सारी अपनी वाटर्फॉल मॉडल नेमध दी ए sons पर इसके दो वहाज हरें डीसमार्म feasibility study the main goal of this phase is to determine whether it would be financially and technically feasible to develop the software feasibility study में होता ये सीन है कि जब कोई यूजर अपनी requirements को लेकर आता है तो टीम उसकी requirement को देखकर ये decide करती है कि whether this software would be financially and technically feasible or not means हम उसकी feasibility को check करते हैं हम कैसे check करेंगे हम financially ये check करेंगे कि ऐसा तो नहीं कि client ने अपने requirements बताई हो software बहुत जादा बड़ा हो बट उसका budget जो है वो कम दे रहा हो या फिर हम technically हम इस तरह से feasibility check करते हैं कि जो software हम client हमसे require कर रहा है कि उसको बना कर दो क्या हमारे पास उसकी resources मौजूद है या नहीं resources में हमारे पास environment मौजूद है team मौजूद है या नहीं है तो हम सब से पहले यहां पर financially and technically feasibility check करते हैं कि हमारे लिए यह software बनाना feasible है या नहीं है so feasibility study में हम यह check करते हैं the feasibility study involves understanding the problem and then determine the various possible strategies to solve the problem और हम क्या काम करते है feasibility study में जब हम एक दफर client अपनी requirements को बता दिया कि यह software बनना है तो हम क्या करते हैं कि possible solutions को discuss करते हैं कि हम इस डाइस एक solution यह है कि हम इस को इस तरह से इस software को develop कर लें एक solution यह है हम इस तो different solutions को हम communicate करते हैं अपने client के साथ यह हमारा phase one है feasibility study जब यहां पर हम इस phase में सारी communication कर लेते हैं और clients की requirements को gather कर लेते हैं तो हम अपने next phase में जाएंगे और next phase में जब हम जाएंगे तो हम again feasibility पर नहीं जाएंगे धियान रहें कि feasibility study में हमें हर चीज को discuss कर लेना है पहले से अगर हम waterfall model use कर रहे हैं तो then हम second phase पर आएंगे requirements analysis and another phase again हमने this phase का SDLC में भी discuss किया था once the requirement has gathered from the customer तो हमें हम क्या करते हैं फिर हम उसके एक document ready करते हैं which is SRS document ताकि future में कोई dispute ना हो between the customer and the developer so यहां पर हम इसको तोड़ा सा इसकी definition को भी go through कर लेते हैं requirement gather and analysis firstly all the requirements regarding the software are gathered from the customer then the gathered requirements are analyzed तब से पहले हम customers की requirement को gather करेंगे यानि उससे उसका input लेंगे उसके बाद हम requirement specification यानि कि हम उसमें एक SRS document बनाएंगे SRS document एक contract होता है जो कि डॉब लेपर एंट टीम के between होता है वही बात कि at the end of the software जब software complete हो जाए तो ऐसा ना होगे customer अपनी new requirements लेकर आज़े और बूले मैंने तो ऐसा कहा था मेरी तो requirements यह थी है आपने तो मुझे यह बना कर देती तो उस वक्त future में कोई dispute ना हो उसके लिए यह document होता है SRS document जब हम इस face में complete हो जाएंगे जब यह face complete हो जाएंगे तो हमारा third phase है design जिसके हंदर हम क्या करेंगे हम अपने SRS document को देखते हुए software का एक design ready करेंगे यानि कि हम diagram बनाएंगे blueprint बनाएंगे software के लिए क्योंकि हम इस blueprint को क्यों ready करते हैं क्योंकि जब भी हम कोई blueprint बनाएंगे तो फिर developer के लिए बहुत easy होता है उस blueprint को देखते हुए software को ready करना और हम यहाँ पर जो document ready करते हैं जिसमें हम multiple designs को create करते हैं उस document को हम कहते हैं as dd a software design document जब एक दफा हम software का design बना लेंगे तो फिर coding phase में जाएंगे यानि के कोडर पर क्या करेगा उस software को implement करना स्टार्ट करेगा according to the design यानि के जो design create हो चुका होगा previous phase में उस design को देखते हुए वह software की coding करना स्टार्ट करेगा किसी भी programming language में जब coding done हो जाएगी तो फिर हम क्या करेंगे उसकी unit testing करेंगे unit testing क्या होती है let's suppose एक हमारा management system है किसी भी management system को जब हम open करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास एक module आता है login module then हम उसमें ID passport देंगे फिर वो next page पर जाएगा इसी थरह जो login module है वो हमारा एक number one module है so unit testing क्या होता है जब हम पहला module develop करेंगे तो उसको उसी time उसकी unit testing करेंगे कि मूँ module ठीक से चल रहा है या नहीं चल रहा या कोई error तो नहीं आ रहा so इसलिए coding करते ही हम unit testing करेंगे जब unit testing हो जाएगी तो हम जाएगे इसके next phase में which is integration and system testing one module is combined from another module so that integration testing can be done on combinations of module integration testing में क्या होता है कि जब हम one by one unit testing कर लेंगे यानि कि हमने एक module बनाया उस पर unit testing कर ली फिर हमने दूसरा module बनाया उस पर unit testing कर ली हम क्या करेंगे जो दोनो modules के हमने unit testing करी तो हम इन दो modules को आपस में combine करेंगे और combine करके check करेंगे कि ये module ये जो दो modules आपस में combine हुए है इनमें कोई error तो नहीं आ रहा, कोई bug तो नहीं आ रहा या ये सही से functions चल रहे हैं या नहीं चल रहे तो इस testing को जो कहते हैं, वो हम कहते हैं integration testing Once integration testing has been done तो हमारे पास एक पूरा software ready हो जाता है और जब एक पूरा software ready हो जाएगा तो हम उसके उपर कौन सी testing करेंगे, system testing System testing consists of three different kinds of testing activities तीन तरह की होती है, total system testing हम discuss करते हैं alpha testing, beta testing, acceptance testing alpha testing में क्या होता है, जो के team खुछ से test करके देखती है कि कोई software है, वो according to user requirement डेवल अप हुआ है या नहीं हुआ beta testing में customer खुद से उस software को test करता है, check करता है कि मैंने जो requirement बताई थी, उसी requirement के मताबिक ये software बना है या नहीं बना acceptance testing में ये होता है, कि again, जब हम उसको बिल्कुल deliver कर रहे होते है software को जब बिल्कुल customer के पार deploy करने का time होता है तो उस time ये testing होती है, जो कि customer खुद देखता है कि मुझे software को accept करना है या नहीं या मुझे इसको reject कर देना है, so यहां पर ये testing का phase जब complete हो जाएगा तो सबसे last और very important phase in waterfall model which is maintenance maintenance phase इसलिए waterfall model में बहुत जादा important है, क्योंकि waterfall model का जो सबसे बड़ा drawback है वो यह है कि हम एक phase में जब एक phase से जब बहार निकल कर दूसरे phase में जाएंगे तो हम go back नहीं कर सकते, यानि कि हम back हो ही नहीं सकते यानि कि अगर user कोई requirement let's suppose कि बीच में बताएं कि मुझे ऐसा नहीं ऐसा कर दो तो अब हम तो previous phase में जाएंगे नहीं सकते, हम तो feasibility study में जाएंगे नहीं सकते, नहीं हम requirement वाले phase में जा सकते हम जब एक बार आगे बढ़ गा यानि कि जब waterfall हो गया यानि कि पानी गिर गया तो अब पानी back नहीं हो सकता, चलिए इसकी थोड़ी से advantages and disadvantages देखते हैं, advantages इसकी यह है कि यह base model है, यानि कि सारे models, जितने भी आगे के models हैं जो कि हम go through करेंगे, यह सबसे base model है, simple and easy है, यानि क हर, जब हम जब team waterfall model को choose करती है, तो उसको यह बात पता होती है, कि अगर हम दूसरे phase पर चले गए तो हम previous phase पर back नहीं कर सकते हैं, तो team क्या करती है, कि हर phase में उतना ही time देती है, जितना उस phase में need होती है, यानि कि हर phase में clearly visible, understand करती है, कि ऐसा नहों कि जब next phase में move करें, तो हमें ये feel के नहीं हमें हमारी जो है, थोड़ी सी चीज़ें जो है, मिस आउट हुई है, या हमें previous back होना चाहिए, क्योंकि previous back तो होई नहीं सकते हैं, इसलिए हर phase पर team अपना proper time देती है, ताकि वो उसको सही सा understand कर सके, ये project, इसके advantage है कि ये small projects में हम use कर सकते हैं, जिसमें requirements बिलकुल well understand or clearly visible हूँ, क्योंकि again वही बात है कि हम requirement changes तो हम दे ही नहीं है, हम user को तो ये option प्रोवाइड ही नहीं कर रहे हैं, जब उसके पास सिर्फ feasibility में chance होता है, कि वो अपनी हर requirement को बता दे, जब हम next phase में move करेंगे, तो फिर हम उसको ये option देते ही नहीं है, कि वो हमें बता है, okay, so, अब हम देखनें disadvantage, सबसे बड़ा जो disadvantage है major waterfall का वो है no feedback, no feedback means कि अगर आप पहले phase से दूसरे phase में गए तो आप user को user से feedback ही नहीं ले रहे हैं, मतलब आप उसको option ही नहीं दे रहे हैं, अगर वो चाह रहा है कि मेरी requirements को मुझे change कर दो, या अगर किसी phase में कोई problem आरी है, तो feedback का तो option ही नहीं है, तो यह सबसे बड़ा waterfall का disadvantage है, दूसरा disadvantage है no parallelism, parallelism में क्या problem हाती है, कि जैसे के different phases है, अब different phases है ना तो जैसे के feasibility study है, अब जब इस phase पर काम हो रहा होगा ना तो आगे के सारे phase stop होंगे, काम तो होई नहीं सकता, क्योंकि हम सबसे पहले एक phase पर काम करेंगे, फिर हम दूसरे phase पर जाएंगे, फिर हम तीसरे पर जाएंगे, so one by one हम काम करेंगे, ऐसा नहीं होगा कि पहला phase भी चल रहा हो, दूसरा phase भी चल रहा हो, तो इसमें क्या होता है, यह बहुत टाइम टेकिंग हो जाता है, कि पहले phase पर पुरी टीम का, पु को मैं एक एक्जेम्पल के साथ आपको समझाती हूं लेट सब्सक्राइब करना है आपने एक प्लॉट लिया प्लॉट लेने के बाद आप उसके आर्किटेक्टर के पास गए आपने सुझा कर बोला कि मेरा ऐसा है मुझे इसमें फाइव रूम्स चाहिए थ्री ट्वाइलेट आप मुझे इस तरह मेरा ड्रीम हाउस रेडी करके दो अपने सारी रिक्वार्मेंट्स बता दी मैं इसको नोट डाउन कर रहा हूं अब आप मेंटेनर के फेज में ही मुझे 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 मुलाकात करेगा जब आपका जो हाउस है वो बन जाएगा सो अब आप ये बात द अब आप देखें जब आपने ड्रीम हाउस को देखेंगे तो यह तो किचन जो है चोटा हो गिया या इसमें रूम बड़े होने चाहिए थे ट्वाइलेट चोटा होना चाहिए था फिर जब हम एंड में हमारे पास ऑप्शन होते हैं कि हम चेंजिस करवाई जैसे कि हम घर म सब्सक्राइब होते हैं हम तोड़ पोड़ स्टार्ट कर देंगे नहीं भाई इसको किचन को तोड़ दो उसको तो तो वह बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाती है कि एक चीज़ बन गई और आप अगेन उसको चेंज करो तो वाटर फॉल कर यह बहुत बड़े ग्रॉबैक इ बढ़े बढ़े ग्रॉबैक टो वह बहुत रीजाओ और चाइव सक्क्राइब को वह बहुत प्रॉबैक ढाई भाई भाई लेगं पोड़े जाहे हो अगेन सबस्गता अगें झाल झाल